नमस्ते दोस्तों, मैं प्रियंका, स्वागत है आपका हमारी रसोई veg and spice में। तो आज हम बना रहे हैं आंवले की खट्टी मीठी कैंडी, जिसे हम आंवले का गटागट भी कह सकते हैं। ये टेस्टी तो होता ही है, लेकिन अगर आप इसे खाना खाने के बाद एक गोली खा लेंगे ना, तो आपका खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो जाएगा। एक बार बनाइए और साल भर तक आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, देख लेते हैं ये हेल्दी सी रेसिपी हम कैसे बनाते हैं।
तो इसे
इसे बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पे लगभग 400 ग्राम आंवला। ये हमारा कच्चा आंवला है। आपको पता ही है आंवले में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है, जो हमारी आंखों और बालों के लिए बड़ा ही अच्छा होता है। तो आप इसे ज़रूर अपनी डाइट में शामिल करिए।
तो यहाँ पे
आंवले को हमें उबालना है, जिसके लिए हम आंवले को रखेंगे कुकर में। सारे आंवले को हम कुकर में डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसमें 2 सीटी लगाएंगे। पानी हमें उतना डालना है कि हमारे आंवले के नीचे नीचे पानी रहे, ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है, बस आंवला जले नहीं इतना ही पानी डालना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ 2 सीटी हमने लगा दिया है। अब हम गैस को बंद करेंगे। जब इसका ढक्कन सीटी खुल जाए फिर हम इसे चेक करेंगे। देखिए हमारा आंवला अच्छे से उबल गया है। तो आइए हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड हमें सारे आंवले को निकाल लेना है और इसे ठंडा कर लेना है। और इसका पानी हमें बिल्कुल फेंकना नहीं है। आंवले का न्यूट्रिशन इसमें इस पानी में है, तो हम इसे दाल सब्जी बनाने में यूज कर सकते हैं या फिर हम इसे बालों में भी लगा सकते हैं। तो इसका आप यूज़ कर लीजिएगा, इसे फेंकिएगा नहीं। अब हमारा आंवला ठंडा हो गया है। अब हम इसका बीज निकालेंगे। इसे हमने उबाल लिया है ना, तो बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगा इसका बीज निकालने में। ये बड़े ही आसानी से सॉफ्ट हो गया है और बड़े ही आसानी से इसका बीज निकल जाएगा। तो ये देखिए, इस तरीके से सारे बीज को हमें अलग कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, फटाफट से मैंने सारा बीज निकाल लिया है। अब हमें लेना है एक मिक्सर जार और इसे इसका एक स्मूथ पेस्ट बनाना है। इसमें हमें पानी नहीं डालना है बिल्कुल भी, ये सॉफ्ट होने की वजह से अच्छे से पिस जाएगा। तो हम सारे आंवले को ट्रांसफ़र करेंगे एक मिक्सर जार में और इसमें डालेंगे 1 इंच अदरक का टुकड़ा आएगा, इससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा हो जाएगा। तो हमें छोटे छोटा अदरक काट लेना है और इस तरीके से एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेना है हमें। देखिए फ्रेंड्स, बिना पानी डाले हमने एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लिया है। ये काफ़ी आसानी से पिस जाता है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है इसे पीसने में। अब हम इसे एक कटोरी में निकालेंगे जिससे कि हम इसका मेज़रमेंट कर पाएँ। जितना हमारा आंवला है उतना ही हमें इसकी मिठास रखनी है। जैसे यहाँ एक कटोरी आंवला है तो हम एक कटोरी गुड़ या शक्कर डालेंगे इसमें। तो आइए अब हम कैंडी को बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ मैंने एक भारी तले का पैन ले लिया है। तो याद रखिएगा फ्रेंड्स, थोड़ा भारी होना चाहिए तला, क्योंकि जिससे कि ये चिपके नहीं नीचे। तो इसमें हम डालेंगे अपने आंवले को और इसे थोड़ा सा चला लेंगे।
अब जितना हमारा आंवला था उतना ही हमें लेना है गुड़ या शक्कर। तो यहाँ मैंने एक कटोरी भर के गुड़ ले लिया है क्योंकि हमारा एक कटोरी भर के आंवला था। आंवले को हमें पीसने के बाद मेज़रमेंट करना है, याद रखिएगा फ्रेंड्स। तो अब हम इसमें गुड़ को डाल देंगे और इसे चलाएंगे। आप गुड़ की जगह शक्कर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ गुड़ यूज किया है क्योंकि गुड़ एक हेल्दी ऑप्शन है, इसमें भी भरपूर मात्रा में आयरन पाया जाता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें इसे चलाना है। हमें पानी या घी कुछ भी नहीं डालना है इसमें, बस हमें इसे ऐसे चलाते रहना है धीमी आंच में। और अभी जब हमारा गुड़ पिघलेगा ना तो ये काफ़ी पतला हो जाएगा। तो ये देखिए हमारा गुड़ पिघल रहा है और ये काफ़ी पतला हो गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, गुड़ हमारा अच्छे से पिघल गया है और अब इसे चलाने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं हो रही है। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो हम इसकी बना रहे हैं पाचक वाली गोली, तो इसमें हम वही मसाले डालेंगे जो हमारा खाना डाइजेस्ट करने में काफ़ी हेल्प करता है। तो यहाँ मैंने लिया है 1 चम्मच अजवाइन और 1 चम्मच जीरा, जिसे मैंने सूखा भून लिया है और इसका एक पाउडर बना लिया है। तो इसे हम इसमें डाल देंगे और इसे चलाते रहेंगे। अब यहाँ मैंने डाला है 1 चम्मच काली मिर्च, जिसे मैंने पीस लिया है और पाउडर बना लिया है, और डाला है आधा छोटा चम्मच हींग। हींग आप ज़रूर डालिएगा क्योंकि हींग से हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम काफ़ी अच्छा रहता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ हमें इसे चलाते रहना है और हमें इसे तब तक चलाना है जब तक कि हमारा ये जो पेस्ट है ये इकट्ठा ना होने लगे। आप इसे चलाते रहिए, आप खुद देखेंगे कि ये कढ़ाई में इकट्ठा होने लगा है, जैसे कि अभी ये चिपक रहा है। अब हम डालेंगे इसमें नमक। यहाँ मैंने डाला है थोड़ा सा सेंधा नमक। आप इसमें सादा नमक भी यूज कर सकते हैं और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक को रख सकते हैं। तो यहाँ मैंने लगभग 1 चम्मच सेंधा नमक डाला है और साथ ही डाला है आधा चम्मच काला नमक। तो इसे हमें इसमें डालना है और अच्छे से मिला लेना है और धीमी आंच पे हमें इसे चलाते रहना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये काफ़ी सूखा हो रहा है, लेकिन अभी हमें इसे थोड़ी देर तक और चलाना है। और आप चाहें तो इस स्टेज पे आप इसे थोड़ा सा चेक कर सकते हैं खा के कि इसमें नमक वगैरह सही है या नहीं सही है। मैंने तो यहाँ पे थोड़ा सा चेक कर लिया था और मुझे अपना नमक एकदम परफेक्ट लगा था। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा पेस्ट जो है वो कढ़ाई छोड़ने लगा है और एक जगह इकट्ठा होने लगा है और ये काफ़ी ना हमें सूखा सूखा सा लगेगा। तो इसका मतलब है कि हमारा ये हो चुका है। अब हम गैस को करेंगे बंद और इसे कम्प्लीटली पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे। हमें इसे 3-4 घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देना है और इसे ठंडा होने देना है।
तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, हमने अपने आंवले के पेस्ट को एक बर्तन में निकाल लिया है और ये पूरी तरीके से ठंडा हो गया है। और यहाँ मैंने लिया है पिसी चीनी, इसे हम हथेली पे रखेंगे और इसकी छोटी छोटी गोली बनाएंगे। यहाँ पे हम पानी और घी बिल्कुल यूज़ नहीं करेंगे और हम चीनी को ऐसे ही रखेंगे जिससे कि हमारा ये गोली बनाते टाइम ये चिपके नहीं। तो ये देखिए बड़े ही आसानी से एक हमने बना लिया है इसकी गोली। आप इसे छोटा बड़ा अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं। और अब हम इसे इस चीनी में ऐसे लपेट देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, लग रही है ना एकदम बाज़ार वाली कैंडी। तो इस तरीके से हमें अपनी हथेलियों पे थोड़ा सा चीनी लगाना है, चीनी का पाउडर लगाना है और इसे एक गोली बना लेनी है। और जब गोली बन जाए तो इसके ऊपर से हमें चीनी फिर से लगा लेना है। इससे क्या होगा ना, ये देखने में तो अच्छा लगेगा ही, लेकिन एक दूसरे में चिपकेगा नहीं। जब हम इसे रखेंगे तो एक दूसरे में चिपकेगा नहीं ये। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा, ये हेल्दी होने के साथ साथ काफ़ी टेस्टी भी होती है। तो अगर वीडियो में कहीं भी कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक करके जाइएगा, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और आपने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स, हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।